नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका target classes with harish sir में। और आज हम सब लोग वही जो एनवायरनमेंट पढ़ रहे थे NCERT बुक से, आज उसी के आगे देखेंगे। तो हम सब लोग जानवरों और पक्षियों के बारे में पढ़ रहे थे, दो लेक्चर हो चुके थे, आज उसका तीसरा लेक्चर है। जो नए हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। और अगर इससे पहले वाले चैनल नहीं आपने देखे हैं, इससे पहले वाले लेक्चर नहीं देखे हैं, तो आप जो है हमारे प्लेलिस्ट में जाके उन दोनों को देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी NCERT बुक करा रहे हैं हम सब लोग, पूरी NCERT book topic wise cover करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि गाय, पहला गाय के जो जितने भी मतलब इम्पोर्टेंट जो NCERT में दिए हैं दांत वांत के बारे में, जितने भी जो है जानवर वानवर हैं उनके बारे में, तो चलिए बात करते हैं। तो पहला है गाय। तो गाय के आगे के दांत छोटे और पत्तों को काटने के लिए, घास चबाने के लिए पीछे के दांत चपटे होते हैं। तो गाय के दांत कैसे होते हैं? तो गाय के दांत आगे के कैसे होते हैं? छोटे होते हैं और पत्तों को काटने के लिए घा और घास चबाने के लिए, ठीक है। देखो गाय के आगे के दांत छोटे होते हैं, पत्तों को काटने के लिए छोटे होते हैं और घास चबाने के लिए पीछे के दांत चपटे और बड़े होते हैं। तो समझ गए ना, आगे के दांत छोटे होते हैं जो कि पत्तों को काटने के लिए होते हैं, और घास चबाने के लिए पीछे के दांत चपटे और बड़े होते हैं। दूसरा कि बिल्ली, बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं, मांस को फाड़ने और काटने के काम में आते हैं, ठीक है। तो बिल्ली के दांत नुकीले और मांस को फाड़ने और काटने में काम आते हैं। सांप के दांत कहते होते हैं, सांप के दांत नुकीले होते हैं पर वह अपने शिकार को चबा कर नहीं बल्कि पूरा निगल जाता है, ठीक है। सांप के दांत कैसे होते हैं? नुकीले होते हैं और वह अपने शिकार को चबाता नहीं, वो पूरा निगल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट चौथा गिलहरी। गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं और दांतों से काटने और कुतरने के कारण इनके घास दांत घिसते रहते हैं। देखिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, गिलहरी, चूहा ऑप्शन में दे दिया जाता है। तो बहुत लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, चूहा लगा के आते हैं, बहुत लोग चूहा समझते हैं, लेकिन चूहे के दांत हमेशा बढ़ते नहीं रहते हैं, ठीक है। गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, अगर वो काटे ना, अगर वो काटे ना और कुतरे ना, तो आप समझिए कि उसके दांत इतने बढ़ जाएँगे कि उसके, उसके दांत जो है उसके मुंह को फाड़ के बाहर आ जाएंगे, ठीक है, इतने उसके दांत बढ़ जाएंगे। समझ गए ना कि गिलहरी के दांत जो है हमेशा बढ़ते रहते हैं, चूहों के नहीं, ठीक है, चूहे के नहीं, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिसते रहते हैं। अगर ये काटे ना, कुतरे ना, इनके दांत ना घिसे ना, तो मुंह फाड़ के बाहर आ जाए, इतने दांत उनके हमेशा बढ़ते रहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, मच्छर खासकर पैरों के तलवों की और तुम्हारे शरीर की गर्मी से तुम्हें ढूंढ लेता है। मच्छर तुमको कैसे ढूंढता है? तुम्हारे पैरों के तलवों की गर्मी और तुम्हारे शरीर की गर्मी से वो ढूंढ लेता है, ठीक है, खासकर पैरों के तलवों की गर्मी से ढूंढता है। छठा, एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से पहचान लेता। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के नहीं को होगा। एक कुत्ता जो है दूसरे कुत्ते को मलमूत्र की गंध से पहचान लेता है। जो के है इसकी जगह आप सब लोग को करिएगा। क्या करिएगा? को, है ना, को, समझ में आ गया ना? को क्या करेंगे? को, के की जगह ये के को कर लीजिएगा। तो एक कुत्ता दूसरे कुत्ते को कैसे पहचान लेता है? मल मूत्र की गंध से पहचान लेता है कि हाँ भाई ये कुत्ता मेरे इलाके में आ गया, ठीक है, मतलब गांव में यहाँ आ गया, दूसरा कुत्ता आ गया, ठीक है। तो एक कुत्ता दूसरे कुत्ते को किस कैसे पहचानता है? मल मूत्र की गंध से पहचान लेता है, ठीक है। और पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल सकते हैं, मतलब उनकी दो आंखें होती हैं ना पक्षियों की। देखिए पक्षियों की जो दो आंखें होती हैं, तो एक कहो लेफ्ट साइड में देख ले, एक को राइट साइड में देख ले, वो दो अलग-अलग जगह पर एक ही समय पर नज़र डाल सकते हैं, जबकि मनुष्य ऐसा नहीं कर सकता। आप करके देखिए, आपकी आंखें जो होंगी ना वो दोनों एक ही साइड में जाएंगी एक साथ, अलग-अलग साइड में नहीं जा सकती, अलग-अलग दिशाओं में नहीं जा सकती, जबकि पक्षी जो है अलग-अलग दिशाओं में जा सकती है। अब ये आठवां पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। चील, बाघ और गिद्ध हमसे जो है कितनी गुना ज़्यादा देख पाते हैं? चार गुना ज़्यादा दूर देख पाते हैं। तो चील, बाज और गिद्ध की हमसे जो है नज़र, अगर ये पूछ लिया जाए कि जो है चील, बाज और गिद्ध की हमसे नज़र कितने गुना मजबूत होती है, ठीक होती है, या हमसे जा कितने गुना ज़्यादा देख पाते हैं, कितने ज़्यादा गुना दूर देख पाते हैं, कुछ भी पूछा जाए तो कितने गुना? चार गुना। कितने गुना? चार गुना, ठीक है। तो चील, बाज, गिद्ध हमेशा चार गुना ज़्यादा देख पाते हैं, किससे? हमसे, ठीक है। तो चील, बाज, गिद्ध हमसे चार गुना ज़्यादा देख पाते हैं। नवा, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद व काली देखते हैं। तो जो रात में जानवर जागते हैं ना, तो वो जो है हर चीज़ को सफ़ेद व काली देखते हैं, उनको कलर वलर रंगीन ज़्यादा दिखाई नहीं पड़ता। सांप जमीन पर हुए कंपन को ही सुन पाता है, उनके बाहरी कान नहीं होते। सांप जब चलता है ना तो जो ज़मीन पर कंपन होते हैं ना उनको सुन पाता है, उनके बाहरी कान नहीं होते। उस कंपन के जरिए सांप इतना परफेक्ट शिकार करता है ना कि दूर से ही जान जाता है कि मेरा शिकार कहाँ है, उसी कंपन के जरिए, ठीक है। ग्यारहवां पॉइंट है कि मछलियां खतरे की चेतावनी एक दूसरे को कैसे देती हैं? बिजली की तरंगों से देती हैं, ठीक है। तो मछलियां खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। बारहवां बहुत इंपॉर्टेंट, इसके बारे में एक ना एक पॉइंट पूछ लिया जाता है, जैसे हाथियों के बारे में वैसे सलाद के बारे में पूछ लिया जाता है, तो इसको कायदे से सुनिए और इसको समझिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं फिर। देखिए स्लाथ, स्लाथ के बारे में पहले हम पता करते हैं। स्लाथ जो होता है ये भालू जैसे दिखते हैं। कैसे दिखते हैं? भालू जैसे दिखते हैं। और ये सत्रह अट्ठारह घंटे पेड़ से उल्टे लटक कर मस्ती से सोते हैं। अब ये सोच लीजिए चौबीस घंटे में सत्रह अट्ठारह घंटे सोता है स्लाथ। भालू इतना, जो स्लाथ होता है ना, जो भालू जैसा दिखता है, तो ये स्लाथ इतना मतलब इतना आलसी, इतना काहिल होता है कि ये जो है सिर्फ हफ्ते में एक बार अपने पेड़ से उतरता है, ठीक है। वो भी किसके लिए, अभी आप जानेंगे।
तो सलाद बालू जैसे दिखते हैं, ये सत्रह अट्ठारह घंटे पेड़ों से उल्टे लटक कर मस्ती से सोते हैं और ये अपने पूरे जीवन काल, इनका जीवन काल कितना होता है? अगर पूछा जाए तो ब्रैकेट में देखिए हमने लिखा है चालीस साल। कितना होता है? चालीस साल। तो ये अपने पूरे जीवन चालीस साल में मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ़ उठाते हैं। तकलीफ़ उठाते हैं क्यों लिखा है? क्योंकि ये जो है बहुत ही आलसी होते हैं। एक पेड़ पे चले चले गए तो कहो हफ्तों ना उतरे, सत्रह अट्ठारह घंटे सो रहे हैं, दो चार घंटे जाग रहे हैं, चौबीस घंटे इनके पूरे हो गए, चार पाँच घंटे जाग रहे हैं, सत्रह अट्ठारह घंटे सो रहे हैं, एक एक पेड़ पे हफ्तों रहते हैं। पता चला लेटरिन करने के लिए नीचे उतरे एक हफ़्ते में एक बार, और फिर चढ़ गए, और फिर चढ़ गए, फिर उसी पेड़ पे, दूसरे पेड़ पे चढ़ने की तकलीफ़ ही नहीं उठाते। कौन चले कौन, बहुत काहिल होते हैं सलाद भालू। सलाद जो होते हैं ये भालू जैसे दिखते हैं, सत्रह अट्ठारह घंटा मस्ती से सोते हैं अपने पूरे जीवन काल चालीस साल में। आप सोच लीजिए पेड़ों पे ही रहते हैं ये, और चालीस साल में सिर्फ़ आठ पेड़ पर, मैक्सिमम आठ पेड़, तो कोई कोई तो दो ही तीन पेड़ों पे बिता देता है पूरा जीवन। मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ़ उठाते हैं। ये देखिए लिखा है, ये सप्ताह में एक बार ही शौच के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं, मतलब सात दिन में एक ही बार शौच करने के लिए पीछे नीचे उतरते हैं, बस पूरे हफ़्ते वो ऊपर ही रहते हैं। और नेक्स्ट कि सन 2004 में दिसंबर में आई सुनामी, कहाँ सुनामी आई थी? अंडमान में। कहाँ आई थी? अंडमान में, ठीक है। तो सन 2004 में दिसंबर में आई सुनामी, ठीक है, सन 2004 में दिसंबर में आए सुनामी अंडमान में से कुछ समय पहले, कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार को देखकर वहाँ के वहाँ के लोग जो है वहाँ से चले गए और बच गए, ठीक है। तो मतलब क्या है कि जो सुनामी 2004 में दिसंबर में कहाँ आई थी? अंडमान में आई थी। तो वो जो सुनामी आई थी उससे कुछ समय पहले ही जानवरों के अजीब व्यवहार को देखकर लोग वहाँ से चले गए, वो जान गए कोई खतरा और वो सारे बच गए। और कुछ समय बाद वो जब चले गए तो कुछ समय बाद वहाँ सुनामी बहुत भयानक आई, ठीक है। अगर वहाँ होते तो कोई बच ना पाता। आप जानते हैं 2004 में दिसंबर में अंडमान में बहुत भयानक सुनामी आई थी, कोई नहीं मरा था, वो सिर्फ जानवरों की वजह से। जानवर जो है कुछ समय पहले उनके अजीब व्यवहार को लोगों ने वहाँ जो देखे, वो जानवरों को पहचानते थे, उनसे लगाव था, इसीलिए जानवरों को ज़्यादा मारना और ना शिकार उकार नहीं करना चाहिए। आजकल तो बहुत सारी प्रजातियाँ जो है वो लुप्त होने की कगार पे हैं, ठीक है। तो इनको जो है पहले ही जानवरों को पता चल गया था कि हाँ ये कुछ सुनामी उनामी आने वाली, उनके अजीब व्यवहार को देखा लोगों ने वहाँ, उनको समझा, उनको समझते थे, उनके बीच रहते, तो वहाँ से चले गए और एक भी लोग नहीं मरे, वो सारे बच गए थे और जानवरों की वजह से ही, ठीक है, उनके अजीब व्यवहार को। अब देखते हैं कौन कितना घंटा सोता है। तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट जो पूछ लिए जाते हैं जो NCERT बुक में दिए। गाय चार घंटे सोती है। गाय कितने सोती है? तो गाय जो है चार घंटे सोती है। अजगर कितना? अट्ठारह घंटा सोता है। जिराफ दो घंटे सोता है। बिल्ली बारह घंटे सोती है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको याद हो गया। गाय अगर पूछ लिया जाए गाय कितने घंटे सोती है, तो चार, अजगर अट्ठारह, जिराफ दो, बिल्ली बारह, ठीक है। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता। अब ये मान के चलिए छः गुना बेहतर देख सकता, मतलब बाघ अंधेरे में भी देख सकता, ये भी आप मान के चलिए छः गुना बहुत हो गया ना। तो हम जितना अंधेरे में देख पाते हैं तो बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख पाता है, ठीक है, बेहतर देख पाता है। और जो रात को जागने वाले जो है जंतु होते हैं वो क्या देखते हैं, हर चीज़ को सफ़ेद व काला ही देखते हैं, ठीक है। तो बाघ अंधेरे में हमसे कितने गुना बेहतर देख पाता है, छः गुना। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। यह इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना कि बाघ का गुर्राना कितनी दूर तक सुना जा सकता है। तो कितनी दूर तक सुना जा सकता है, तो भैया तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बीसवां लास्ट पॉइंट, बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भाप लेती हैं। जो बाघ की मूछें नहीं निकली थी, वो जो बाल बड़े बड़े होते हैं निकले होते हैं ना उसके जो है नाक के नाक के पास, तो बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भाप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इससे उन्हें अंधेरे में भी रास्ता ढूँढने में भी मदद मिलती है। मतलब जो बाघ की मूछें होती ना, वो हवा में हुए कंपन को भाप लेती है। आप सोचिए कितने सेंसिटिव सेंसिटिविटी उनके में कितना काम करती है सेंसिटिविटी, है ना, कि बाघ की जो मूछें हवा जो बाल निकले होते हैं नाक के पास, वो हवा में हुए कंपन को भाप लेती है, पता चल जाता है उनका शिकार का आकार कितना बड़ा, कौन शिकार है, इनका बिल्कुल स्थित और सही स्थिति का कि कितनी दूर है, किस दिशा में है, किस डायरेक्शन में, उसको एंगल वेंगल निकालने की जरूरत नहीं पड़ती। हवा में हुए कंपन को उनकी मूछें भांपती है और पता चल जाता है शिकार का आकार कितना बड़ा, कहाँ पे है, उसकी स्थिति कहाँ है, किस दिशा में है, किस जगह छुपा हुआ, उसका स्थिति का पता चल जाता है। और इससे उन्हें जो है रात में रास्ता ढूँढने भी, में भी मदद मिलती कि हाँ भैया इधर से ये रास्ता है, हवा में हुए कंपन को देख करके। देखिए बीस पॉइंट हो गए हैं। हम सोच रहे थे आज जो है जानवर और पक्षी वाला ख़त्म हो जाएगा, लेकिन नहीं ख़त्म हो गया, अभी जो है एक लेक्चर और होगा। और इसी क्रम में हम जो है जो इम्पोर्टेंट पूछे जाते हैं कि जो है बाघ अभ्यारण्य अभ्यारण्य पूछे जाते हैं, तो इसी बाघ और जानवर और पक्षियों के लेक्चर में हम उन्हें भी जोड़ देंगे। तो जो है अभी एक दो लेक्चर और इसके होंगे। हम सोच रहे थे आज ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अभी हम NCERT बुक पढ़े तो उसमें अभी बहुत सारे पॉइंट हैं, तो एक दो लेक्चर और होंगे, उसमें हम सब लोग वो भी जोड़ देंगे, जितने बाघ अभ्यारण्य अभ्यारण्य है वो भी जोड़ के बढ़िया से पढ़ेंगे, जो पूछे जाते हैं, जो NCERT बुक में दिए हैं वही पढ़ेंगे और इधर उधर की चीज़ें नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि आप जानते हैं सारा NCERT बुक से ही आता है, ठीक है। तो हम सब लोग एक दो लेक्चर इसके और होंगे तो वो हम सब लोग पढ़ेंगे। और जो है देखिए प्लीज़ जो नए हैं प्लीज़ वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब जो है आप हम जो है आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, पूरी NCERT बुक पढ़ के उसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट खोज के फिर उसको ला के देते हैं, तो आप सब लोग कम से कम इतना तो कर ही सकते हैं कि जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बस। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो है बेल आइकन दबा दीजिए, जो इससे कि जो जितने भी नए वीडियो हम डालेंगे वो जो है नोटिफिकेशन उनका आप तक पहुंच जाएगा। और जो अगर यदि आपको कोई शिकायत है, कोई सुझाव है, या फिर जो हम ये 20 पॉइंट लिखते हैं हर बार इसकी पीडीएफ चाहिए होगी, तो आप जो है हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा कि सर हमको पीडीएफ चाहिए, तो हम आपको ये सारी पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। फर्स्ट सेकंड या थर्ड सारी पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे ईवीएस की। और जो है CTET-2020 हमारे चैनल पे चल रहा है, वो भी जाके आप सब लोग सारे सब्जेक्ट देखिए, हिंदी भी चल रही है, इंग्लिश भी चल रही है, सारी सब्जेक्टें चल रही हैं, तो वो भी जाके देखिए। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो है कोई शिकायत, सुझाव या पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। और इसी के साथ धन्यवाद। अब आपको मिलते हैं कल। जय।